आज कैश की जरूरत पढ़ते ही लोग ATM पहुंच जाते हैं और फटा-फट अपने जरूरत के हिसाब से पैसे निकाल लेते हैं लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि ATM से निकले कैश में कुछ नोट कटे-फटे पुराने जैसे होते हैं कटे-फटे नोट निकलने से अक्सर लोग परिशान हो जाते हैं दरसल ATM से कटे-फटे नोट निकलने के बाद लोग सोच में पढ़ जाते हैं कि अब इस नोट का क्या करेंगे क्योंकि बजार में जिसे देंगे वो लेका नहीं ऐसे में परिशान होना भी लाजमी है लेकिन इस बात को लेकर घबराने के ज़रूरत बिलकुल नहीं है क्योंकि आप कटे और फटे नोट को आसानी से बदल सकते हैं कटे फटे नोट बदलने से मना नहीं कर सकते बैंक। RBI का नियम साफ कहता है कि अगर ATM से कटे फटे नोट निकलते हैं तो बैंक बदलने से इनकार नहीं कर सकता है। आपको बता दें कि नोट बदलने के लिए बैंक में कोई लंबा प्रोसेजर नहीं है। मिंटों में नोट को बदला जा सकता है ATM से निकले फटे पुराने नोट आप उस बैंक में ले जाए जिस बैंक के ATM से निकाला है वहाँ जाकर आपको एक application लिखना होगा जिसमें आपको पैसे निकालने की तारीख समय जिस जगह से निकाला है उसका नाम mention करना होगा अप्लिकेशन के साथ ATM से निकली उस slip की copy भी लगानी होगी अगर slip नहीं निकली तो फिर मोबायल पर i-transaction detail की जानकारी देनी होगी अपनी एक गाइडलाइन में कहा है कि बैंक कटे फटे गंदे नोट बदलने से इंकार नहीं कर सकते। सभी बैंक अपनी हर ब्रांच में लोगों के कटे फटे गंदे नोट बदलेंगे और ऐसा सभी ग्रहकों के साथ किया जाएका। जुलाई 2016 में RBI ने एक सरकुलर में कहा था कि अगर बैंक खराब नोट बदलने से इंकार करते हैं तो उन पर 10,000 रुपे का जुर्माना लगेगा और ये सभी बैंकों की सभी शाखाओं पर लागू होता है। RBI के मताबिक ATM से खराब या नकली नोट निकलने के जिम्मधारी सिर्फ और सिर्फ बैंक की होती है। उस एजेंसी की भी नहीं जो नोट ATM में डालते हैं। नुसार बुरी तरह से जले हुए तुकड़े तुकड़े होने के स्थिती में नोटों को नहीं बदला जा सकता। इस तरह के नोटों को RBI के प्रेशन कार्याले में ही जमा कराया जा सकता है। बैरहाल RBI के आदेश के बाद भी बैंक नहीं मानते हैं। जिसके कारण लोगो को कई तरह की परिशानियों का सामना करना पड़ता है। आप बने रहें लाइव सिटीज के साथ। यदि आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजे ताकि हम आपको खबरों से अपडेट रख सकें।